हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Branches of microbiology, मतलब microbiology में कितनी Branches हैं। तो अब हम देखते हैं on the basis of taxonomy, मतलब जो माइक्रोब्स हैं वो किन प्रकार के होते हैं, उनके क्या नॉमेनक्लेचर है। तो उस टैक्सोनॉमी के आधार पे हम कितने प्रकार के पढ़ते हैं, क्या कितने प्रकार की Branches हैं। फर्स्ट है बैक्टीरियोलॉजी, जिसमें हम बैक्टीरिया की स्टडी करते हैं। माइकोलॉजी, जिसमें हम फंजाई की स्टडी करते हैं। वायरोलॉजी, जिसमें हम वायरस और बैक्टीरियोफेज की स्टडी करते हैं। और पैरासाइटोलॉजी, जिसमें हम पैरासाइट्स की स्टडी करते हैं। ठीक है, तो अब हमने ये तो बताया कि बैक्टीरियोलॉजी बैक्टीरिया की स्टडी होती है, माइको में फंजाई की, और वायरोलॉजी में वायरस प्लस बैक्टीरियोफाज, और पैरासाइटोलॉजी में पैरासाइट्स। अब इनमें हम वास्ट क्या पढ़ते हैं, तो in all these branches we study about the जो भी माइक्रोब्स हैं उनकी हम पहले morphology, structure, metabolism, genetics, genetics, फिर डिसीजेस और उनकी जो पैथोजेनेसिटी है एंड उसका आइडेंटिफिकेशन, इन सारी चीज़ों को हम पर्टिकुलरली एक माइक्रोब के लिए हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं on the basis of application. तो एप्लीकेशन मतलब कहाँ कहाँ microbiology एप्लीकेबल है, तो उसकी क्या फील्ड्स हैं या क्या Branches हैं, वो भी मेजर फोर टाइप्स की हैं। तो सबसे पहला एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर, मेडिकल, इंडस्ट्रियल। अब एनवायरनमेंट, आपको पता है एनवायरनमेंट में मेनली एयर, वाटर और सॉइल, ये तीन मिलके एक एनवायरनमेंट का निर्माण करते हैं। तो इसमें तीन मेजर क्या ग्रुप्स हैं, air microbiology, water microbiology, soil microbiology. ठीक है, और इंडस्ट्रियल में देखें तो फूड एंड डेयरी प्रोडक्ट्स एक अलग है, और फर्मेंटेड मतलब ऐसे प्रोडक्ट्स जो फर्मेंटेशन के द्वारा बनते हैं वो उनकी कैटेगरी अलग है। ठीक है, फिर इसके अलावा beside these some fields are as follows, जैसे कि रिसर्च, फिर बायोटेक्नोलॉजीज एंड जेनेटिक इंजीनियरिंग, ये सब इनकी Branches हैं जहाँ पे microbiology एप्लीकेबल होती है। ये सारी फील्ड्स अलग-अलग जगह पे अपना अपना महत्व दिखाती हैं। एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में क्योंकि हर जगह अपना माइक्रोब्स प्रेजेंट हैं तो उसके वहाँ पे भी एप्लीकेबल होती है। एग्रीकल्चर, अब हम जो भी जो प्लांट्स हैं, जो सॉइल और प्लांट का जो इंटरेक्शन होता है, उसमें माइक्रोब्स कैसे रोल प्ले करते हैं, उसको हम इसमें पढ़ते हैं एग्रीकल्चर में। मेडिकल जो हमारा ह्यूमन और एनिमल्स हैं, उनमें जो डिसीज़ होती है, उनके जो नेचुरल माइक्रोफ्लोरा हैं तो वो क्या हैं और कैसे डिसीज़ होती है और डिसीज़ के लिए क्या ड्रग्स होने चाहिए, ये सारी चीज़ें हम मेडिकल फील्ड में पढ़ते हैं। अब हमारे खाद्य पदार्थ या उनसे जो कुछ माइक्रोब्स होते हैं वो बेनिफिशियल होते हैं, तो वो क्या करते हैं, कुछ प्रोडक्ट्स का निर्माण करते हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक्स, ठीक है, तो और एंजाइम्स, ऐसे बहुत से प्रोडक्ट्स हैं जो माइक्रोब्स खुद प्रोड्यूस करते हैं बाय फर्मेंटेशन प्रोसेस, तो वो किसमें आ जाते हैं, इंडस्ट्रियल में। फिर हम कुछ जो माइक्रोब्स उनकी जेनेटिक इंजीनियरिंग करते हैं, उस फील्ड में भी हम जा सकते हैं। फिर रिसर्च जो आने वाले कुछ नए हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं scope and application of microbiology. अभी हमने बात की थी Branches की, तो जहाँ जहाँ Branches है, जाहिर है कि वहाँ पे ही एप्लीकेशन है, वहीं Scope भी है। देखते हैं कैसे। तो जो microbiology है, उसकी जो फील्ड्स हैं, जहाँ पे वो उपस्थित होंगे, उनकी वहीं पे स्टडी करना कि वो उस हैबिटेट में कैसे हैं, क्या कर सकते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सारी चीज़ें और इन्हीं में काम करने का हमारा Scope होता है। तो largest and most complex biological science deals with many diverse. अभी तक की क्लासेस में यही पता चला है कि जो माइक्रो माइक्रोब्स हैं वो क्या है कि वो हर जगह उपस्थित हैं, अपने एनवायरनमेंट में, ह्यूमन बॉडीज़ में, प्लांट्स में, सबके अपने अपने ओन माइक्रोफ्लोरा होते हैं, जिनके कुछ कॉमन माइक्रोब्स हैं जो वहाँ पे परमानेंटली या टेम्परेरी या परमानेंटली दोनों ही तरीके से वो उपस्थित होते हैं। तो उन सार तो उन सारी चीज़ों से जो डील करते हैं जो साइंस, वो बायोलॉजिकल साइंस बहुत ही लार्ज और बहुत ही डाइवर्स है, ठीक है। अब प्रेजेंट हैं तो वो कैसे हो सकते हैं, पैथोजेनिक भी हो सकते हैं और नॉन पैथोजेनिक। तो माइक्रोब्स कैसे भी हो सकते हैं, चाहे तो वो हार्मफुल हो, हमें डिसीज़ कॉज करें, और या तो फिर वो बेनिफिशियल हो और हमें बेनिफिट भी दे सकते हैं। तो दोनों ही प्रकार के माइक्रोब्स उपस्थित हो सकते हैं। अब in many fields microorganisms play an important role as described.
अब जो हमने फील्ड्स बताई थी उनमें कैसे कैसे और कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है उसका और कितनी हमारी स्कोप है इस microbiology का, ठीक है। तो हम देखते हैं, अगर हम इंडस्ट्री की बात करें, in industry any product produced by industry. अब इंडस्ट्री के द्वारा जो भी प्रोडक्ट्स बनते हैं उन सब में एप्लीकेबल होते हैं, लेकिन उसके भी कुछ कैटेगराइज्ड हैं, जैसे कि फूड प्रोडक्ट्स, जो भी हम पैक्ड फूड होते हैं, जो चिप्स हैं या फिर ऐसे कोई भी खाद्य पदार्थ जो इंडस्ट्रीज़ में पैक्ड होके आते हैं, उन सब में माइक्रोब्स की बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होती है और उनके लिए एक अलग डिपार्टमेंट होते हैं, ठीक है। फिर जैसे कि फूड हो गया, वैसे ही लिक्विड, चाहे हमारी कोल्ड ड्रिंक्स हो, वाटर हो, इन सब के प्रोडक्ट्स में भी हम माइक्रोब्स को, उनका अलग डिपार्टमेंट होता है, उनको चेकआउट करते हैं। फिर मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स, फिर फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स बाय माइक्रोब्स, और दूसरा है fermented products by the help of microbes. अब इनमें देखते हैं इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स बाय माइक्रोब्स मतलब ऐसे फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स जो खुद माइक्रोब प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। और दूसरा है ऐसे फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स जो माइक्रोब की सहायता से प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहे हैं। मतलब यहाँ पे जो रॉ मटेरियल, जैसे कि हम किसी भी चीज़ को फर्मेंट करा रहे हैं, या एग्जांपल ले लो आप दही, तो हम जब दूध लेते हैं, मिल्क, तो मिल्क हमारा रॉ मटेरियल होता है और जो माइक्रोब है वो क्या करता है, सहायता करता है, ये हेल्प करता है, ठीक है। तो ऐसे जो फर्मेंटेशन होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, fermented products by the help of microbes, ठीक है। फिर आते हैं एग्रीकल्चर, जिसमें हम सॉइल के अलग माइक्रोफ्लोरा होते हैं, बायो फर्टिलाइज़र में कैसे यूज़ होते हैं माइक्रोब्स, क्रॉप्स में डिसीजेस कैसे हो रही हैं, बायो पेस्टिसाइड्स कैसे बना सकते हैं, और सॉइल और प्लांट्स के बीच में माइक्रोब्स का कैसा इंटरेक्शन होता है, इन सब के बारे में हम इसमें स्टडी करते हैं और इनमें हम आगे काम कर सकते हैं। फिर मेडिकल में डिसीज़ का डायग्नोसिस कैसे करना है, फिर इम्यूनाइजेशन मतलब इम्यून सिस्टम कैसे वर्क करता है और हमें क्या करना चाहिए, और वैक्सीन, वैक्सीन कैसे प्रोड्यूस की जाए, और फार्मास्यूटिकल्स डिफरेंट जो ड्रग्स होते हैं, ये जो डिफरेंट एंटीबायोटिक्स होती हैं, तो वो माइक्रोब्स में कैसे काम करती हैं, उनको उनको रोकने के लिए कि वो डिसीज़ कॉज ना करें। फिर आते हैं एनवायरमेंटल में। एनवायरमेंटल में एयर, वाटर, सॉइल के अलावा बायोजियोकेमिकल साइकिल्स हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा कि नाइट्रोजन साइकिल होती, सल्फ़र साइकिल होती, कार्बन साइकिल होती है। तो इन सारी जो साइकिल्स एनवायरनमेंट में चल रही होती है, उनमें भी कहीं ना कहीं किसका रोल होता है? माइक्रोब्स का। ठीक है, तो वो कैसे रोल प्ले कर रहे हैं, उनका क्या मेटाबॉलिज्म है, ये सारी चीज़ें देखना। फिर वेस्ट डिग्रेडेशन, जो भी हमारा वेस्ट वाटर है या वेस्ट वेस्ट जो मटेरियल है वो उसको कैसे डिग्रेड करते हैं माइक्रोब्स। फिर पॉल्यूशन, जैसे कि वाटर पॉल्यूशन, सॉइल पॉल्यूशन, इन सबको भी कंट्रोल करने में माइक्रोब्स हेल्प करते हैं। Then bio remediation etcetera. फिर आते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, जिसमें हम जो माइक्रोब्स हैं उनकी जीन की एम्पलीफिकेशन कर सकते हैं, जीनोम मैपिंग, उनकी क्या जीन कहाँ कहाँ कौन से जीन उपस्थित हैं उनको हम जीन जीनोम मैपिंग कहते हैं। और एक ही जीन की कॉपी बनाना उसको हम जीन एम्पलीफिकेशन कहते हैं। और एक जीन की एग्जैक्ट कॉपी वो क्लोनिंग। एम्पलीफिकेशन मतलब कि जब हम जीन्स की जीन्स का एक सेट हम उसको नंबर ऑफ़ कॉपीज़ बनाते हैं तो वो जीन एम्पलीफिकेशन कहलाती है। अगर हम एक पूरा सेट बनाएं, पूरे एक माइक्रोब के जीन्स की मैपिंग करें, उसका एक क्लोन एक कॉपी बनाएं तो उसको हम जीन क्लोनिंग कहते हैं। फिर रिकॉम्बिनेशन, दो जीन्स दो माइक्रोब के जीन्स को मिला के एक नया जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हम बनाते हैं। फिर रिसर्च में देखें तो जो नए माइक्रोब्स आते जा रहे हैं, कोई भी माइक्रोब हो जो न्यू हैं उनके बारे में जानना, ये हमारे रिसर्च में आता है। फिर हम उन स्ट्रेन्स को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, फिर उनकी जो पैथोजेनेसिटी, अगर कुछ अननोन माइक्रोब हैं उनकी क्या पैथोजेनेसिटी हो सकती है और हम उसे कैसे डील कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें आती हैं रिसर्च पे। ओके, thank you. अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आज हमारा एक फ़र्स्ट यूनिट कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो हमारा सेकंड यूनिट का होगा। So please keep watching and thank you so much.